Importance of political boundaries कि पॉलिटिकल BOUNDARIES का क्या इम्पोर्टेंस होता है, जिस उसके बारे में मनुस्मृति टेक्स्ट क्या कहती है, इसमें हम लोग यही पढ़ेंगे कि मनुस्मृति जो है वो बेस्ड ऑन लीगल टेक्स्ट है अर्ली इंडिया का, जिसे ब्राह्मणों ने कंप्राइज किया था, संस्कृत में लिखा था सेकेंड सेंचुरी बीसी से लेकर के सेकेंड सेंचुरी सीई तक। और वो किंग को क्या एडवाइस देती है कि इस वर्ल्ड में, इस संसार में जितने भी कंट्रोवर्सीज अराइज होते हैं वो पॉलिटिकल BOUNDARIES के इग्नोरेंस के वजह से, इसलिए उसे एक अपना कंसील्ड बाउंड्री रखना चाहिए। कंसील्ड बाउंड्री यानी कंसील्ड बाउंड्री मार्कर्स बरिड, कि बाउंड्री कवर्ड बाउंड्री होनी चाहिए जिसमें पॉलिटिकल BOUNDARIES में स्टोन्स होने चाहिए, बोन्स होने चाहिए, काउस के हेयर होने चाहिए, एशेस होने चाहिए, शाफ यानी हस्क होने चाहिए, ड्राइड काउ डंग होने चाहिए। ये सारे चीज़ें होने चाहिए जिससे पता चले कि हाँ यहाँ पे हमारे पॉलिटिकल बाउंड्री, यहाँ तक हमारी पॉलिटिकल बाउंड्री है और उसके बाद से दूसरे राजा की पॉलिटिकल बाउंड्री शुरू हो रही है। He should have also other similar substances, और पॉलिटिकल बाउंड्री के पास जहाँ पे उनकी पॉलिटिकल बाउंड्री ख़त्म हो रही है वहाँ पे वैसे सारे सब्सटेंसेस भी होने चाहिए जो डिके और डिकम्पोज ना हो, हिडन मार्कर्स के तौर पे उसे छिपा दिया जाए वहाँ पे पॉलिटिकल बाउंड्री में, वहाँ उस जगह पे at the intersection of boundaries, जहाँ पे दूसरे बाउंड्री, दूसरे राजा की बाउंड्री स्टार्ट हो रही है वहाँ पे हिडन मार्कर के तौर पे छिपा के रख देना चाहिए ये सारे चीज़ें, स्टोन्स, एशेस, बोन्स जो डिक और वैसे सारे सब्सटेंसेस जो डिके और डिकम्पोज ना हो पॉलिटिकल बाउंड्री के पास, ताकि पॉलिटिकल बाउंड्री से रिलेटेड कंट्रोवर्सीज या प्रॉब्लम्स अराइज ना हो।